केंद्र की मोधी सरकार के दो साल हो गए हैं बीजेपी दो साल बेमिसाल कह रही है येकिन विपक्ष सवाल पर सवाल उठा रहा है इस मुद्धे पर बातचीत के लिए हमारे साथ केंद्रिय सामाजिक न्याय और अधिकारता मंत्री थावर चन गहलो जी है थावर जी सबसे पह बेमिसाल उपलब्दियों से भरे हैं आप किसी भी दरश्टी कौन को ध्यान में रखेंगे तो ऐसा लगेगा कि हर बात में बेमिसाल हुए हैं चाय विदेश निती ले लो चाय कूट निती ले लो चाय आर्थिक विवस्ता देख लो जब नरिद मुदी साब देश के ये एतिहासिक उपलब्दी विरोध पक्ष के सभी माननी सदस्यों को महसूस करना चीए देखना चीए ये तो आकड़े हैं इसके साथी साथ हर विभाग में सक्रीता आई है जीवंतता आई है हर विभाग वाइब्रेंट होकर के काम कर रहा है और समुचित, संतुलित, सर्विस्पर्शी और सर्व व्यापी हित की योजना है सारे देश में बिना किसी भेदबाव के संचालित की जा रही है लोगों के अच्छे दिन आ गए आप मानते हैं वास्तों में लोगों के अच्छे दिन आये हैं और आ भी रहे हैं और इस बात के प्रमान एक बार नहीं अनेक बार अनेक सर्वे एजेंसियों ने सर्वे करके भी प्रदर्शित किया है इलेक्ट्रोनिक मीडिया ने भी किया है राट्री अंतर राट्री संस्थाओं ने भी जो इस खेत्र में काम करती है सर्वे करने का काम करती है उन्होंने भी सर्वे करके ये दिखाया है आज भी नरेंद्र मोदी साब के पक्ष में जो पहले समर्थकों की संक्या थी उसमें और व्रद्धी हुई है गहलो जी विपक्ष एक बात और एक आरोप बार बार लगाता है बीजेपी पर भी सरकार पर भी कि बीजेपी संग की छाया में पली है बढ़ी है और खड़ी है सरकार के कामकाज पर छाप संग की दिखती है विपक्षिय भी आरूप लगाता है क्या काम करने की पूरी आजादी है या वाकई कोई रिमोट कंट्रोल है जो कहीं और से संचालित होता है देखो नरेंदर मोदी जी के नेतरतों में ही सरकार काम कर रही है नरेंदर मोदी साप के नेतरत में मंत्री मंडल की बेठक होती है और मंत्री मंडल निर्णे करता है और वो देश में लागू होता है फिर नीती आयोग उसका नेतरुद भी प्रधान मंतरी नरेंद मोधी साब करते हैं वहाँ निरने होते हैं और जो नीती बनती है उस पर इंप्लिमेंट करने की दृष्टी से कारियोजना बनती है और कारियोजना बनाने का काम मंतरी मंडल करता है नरेंद्र महोडी जी के नेतरे तुम्हें ही सरकार चल रही है और उनके मार्व दर्शन में ही सब काम हो रहे हैं आखरी सवाल, UPA सरकार देशने और आपने 10 साल जनताने भी देखा उसका काम काई UPA सरकार से आपकी सरकार किस طرح अलग है देखो यूपीय सरकार में जो प्रधान मंत्री होते थे उनसे जब आप लोग बात करते थे तो आपकी बात का जवाब वो शायद एसा देते थे कि मैं मजबूर हूँ मैं आपकी बात का जवाब देने में असमर्थ हूँ मैं कुछ कह नहीं सकता हूँ इस प्रकार की मनस्थिती उनकी बना दी गई थी अर्थात वो 27 रूप से काम नहीं कर पाते थे उनकी मंत्री मंडल के साथ विचारी मर्श करके निरने करना चीए थे वो नहीं कर पाते थे एक परिवार विशेष की सला पर वो चलते थे ऐसी आम धारणा थी और उसमें सत्यता भी दिखती थी और आज भी दिखाई देती है एक कॉंसिल पनादी थी सलाकार परिशत के नाम से राक्ट्री सलाकार परिशत और वो सला देते थे उसी के आधार पर उनको काम करना पड़ता था नरेंद्र मोदी साब की सरकार मंत्री मंडल में विचार विमर्श करती है नीती आयोग में विचार विमर्श करती है और निरने करती है नरेंद्र मोदी साब के कारिकाल में मैंने बताया कि आर्थिक विकासदर 4.4 की बज़ा 7.5 पहुची है अटल जी की सरकार 2004 तक थी और UPA की सरकार बनी नरेंद मोदी साब ने जो 7.5 तक विकासदर लाई है अटल जी के टाइम पर ये विकासदर 8.4 थी और जब अटल जी हटे थे तो 8.4 पर छोड़ा था आप 8 जुलाई 2004 का बजट भाषन सुनेंगे UPA सरकार का तो उसमें सब उलेक किया था अब अटल जी 4.4 की विकासदर छोड़ के गए थे इन्होंने वादा किया था कि हम उसको 9 प्रतिशत तक पहुँचाएंगे दस साल में ये एक परसेंट भी नहीं बढ़ पाए आठ परसेंट भी मेंटेन नहीं कर पाए साथ भी नहीं रही छे भी नहीं रही पांच भी नहीं रही चार दश्मलों चार पर ले जा करके खड़ा कर दिया था इसी से दिखता है कि 10 साल की सरकार ने भारत को 20 साल नहीं 30-40 साल पीछे धकेल दिया था अगर वो चाहते तो भारत की विकाजदर 9 प्रतिशत से उपर कर सकते थे पर उनकी गलत निती गलत नियत के कारण और कारिशेली ठीक न होने के कारण समय पर निर्णे नहीं लेने के कारण वो इस्थिती बने थी आज भारत की विकाजदर ने चीन को भी पीछे छोड़ दिया इतना अच्छा और इतना बड़ा उधारण आपके सामने है उससे सिद्ध होता है कि UPA सरकार फेलिवर सरकार थी नरिंद मोदी जी की सरकार विकाज सील सरकार है हर शेतर में उन्होंने अच्छे काम किये हैं और मैंने कुछ आंकड़े दे करके आपके सामने जानकारी दी है बहुत बहुत शुक्रिया गहलो जी आपका और आने वाले दिनों के लिए शुपकामनाई भी तो ये थे थावर्चन गहलोत केंद्री सामाजिक और नियाय अधिकारता मंत्राले की जिम्मेदारीन के पास है इन्होंने अपने मंत्राले के कामकाज का ब्योरा विस्तार से रखा इंटर्व्यू में और साथी साथ ये बताया कि किस तरह केंद्र की मोधी सरकार काम कर रही है पार दरश्चता किस तरह की है साथी साथ उन्होंने ये दावा किया कि लोगों की अच्छे दिन आ गए आने वाले दिनों में वो अच्छे दिन और ज्यादा अच्छे होंगे कैमरामेन अशनेल ठागुर के साथ रागवंदर दुवेदी यूजवाड इंडिया तिल्ली